तो दोस्तों आज फिर एक बार मैं आया हूँ सुमया कार्स में और आज हम जो गाड़ी कवर करने वाले वह है फोर्स की बस तो आज हम इसी के बारे में वीडियो बनाने वाले है डीटल में तो जैसे हम फ्रेंट पर आते हैं तो गाड़ी का कुछ लोग इस तरह से नजर आता है तो यह जो बस है यह फोर्स का बस है और यह वाइट कलर के अंदर है तो फ्रेंट से कुछ इस तरह से बस नजर आता है अब हम आते हैं थोड़ा सा साइट में तो इसका साइट प्रोफाइल जो है कुछ इस तरह से नजर आता है तो आप देख सकते हैं काफी बड़ी और बहुती बड़िया कंडिशन में गाड़ी है तो और और गाड़ी कुछ इस तरह से नजर आती दोस्तों बाहर से हम आते हैं बैक साइट में तो आप देख सकते हैं बैक साइट से इसे उपपर चैड़ने के लिए सीडिया भी बनाए हुए उपपर कैरी वगेरा है लगेज अब आते हम साइड में तो दोस्तों साइड में कुछ इस तरह से गाड़ी नजर आती है मैं आपको घुमा के दिखाना चाहता हूँ बट यह साइड में वाल है और उस साइड में रोडे और पर ट्रोफिक है इसी कारण मैं आपको घुमा के नहीं दिखा सकता हूँ जो भी ह हो सकता है कोशिश करूँगा दिखाने की तो इस साइड से गाड़ी कुछ इस तरह से नजर आते हैं तो दोस्तों अभी मैंने आपको बाहर से जितना हो सका दिखा दिये है गाड़ी तो अब हम आते हैं टायर पर तो एक बार हम इसके चारो के चारो टायर चेक करते हैं और फिर बाता देख इसके कितने परसेंट टायर बचे हुए तो यह था बैक साइड का टायर यह है फ्रेंड का टायर यह फ्रेंड वाला टायर है आप देखिए कर देखने के कुई पैसे ने लगते भाई और आप चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए अब सस्क्राइबर सस्क्राइब करोगे तो मुझे और एनर्जी मिलेगी और मैं ज्यादा से ज्यादा वीडियो वना पहूंगा यह बैक का टायर तो दोस्तों और ओल गाड़ी बाहर से मैंने दिखा दिये है टायर के बारे में आप जानकरी देता हूं तो इसको जो टायर है इसके टायर कंडिशन जो है तो यह अभी फिलाल मेरे सबसे 55% इसके टायर बचे हुए है यानि कि आप जब भी गाड़ी खरी देगे तो आपको साल भर तक टायर बदलने के कोई ज़रुरत नहीं आने वाली है तो यह हूगा बाहर से टायर का आप हम जाते है गाड़ी के अंदर और गाड़ी का अंदर जाने के बात डिटेल में जानकरी लेते की गाड़ी क्या अंदर का इंटेर वोगेरा खैसा है यह कितनी सीटर है यह सब कुछ बात है तो गाइज काफी बड़ी गाड़ी है मैंने बाहर से मुझे लागा नहीं यह ट्रक के साइज जैसा इसका कैबिनेट है तो आप देख सकते हैं यह है इसका डैश बूर्ड यह पैसेंजर सीट है ड्राइवर सीट के बाजू में जो मुझे जाने के लिए खड़ी कर दी है क्योंकि मुझे बैक भी जाना पड़ेगा तो आप देख सकते हैं यह है डैश बूर्ड और यहाँ पर यह मीटर है जो हाइलाइट करता है कितना किलोमेटर च और सीट की कंडिशन देख सकते हैं इसके उपर कवर लगेवी सीट नहीं है तो यह क्याबिन तो आप हम जाते हैं अंदर अंदर जाते हैं और आपको सीट दिखा देगी इसके अंदर कितने सीट है और किस कंडिशन में है तो दोस्तों हमने खुला है डोर अंदर जाने के लिए आप लोगों के लिए बस दिखाने के लिए तो आप देख सकते हैं मैं थोड़े से पड़ दे इस पीक कवर भी है तो आपको ठीक से दिखा ही देंगा तो मैं आगा हूँ इस गाड़ी के बैक सीट पर और आप देख सकते हैं बैक सीट से यह गाड़ी अंदर से किस तरह से नजर आती है काफी बड़ी गाड़ी है और आपको बता दू कि यहाँ पर लगेज के लिए और क्यारी भी बीठा हुए जो आप सुटके सोगे रहा है पर लेके जा सकते हैं तो अंदर से गाड़ी कुछ इस तरह से नजर आती है तो सीट की बात करें तो यह पीछे लंबी सोफा सीट टाइप की सीट है आप देख सकते हैं उसके बाद यह दो याणि की थीं चाएर पाच शिट गाड़े हू जाती है जो सोफा से सीट जैसा है तो टूटल बंद्थेए बंद्थे यह डाता से बैड़ सकते यानि की ऑब स्कूल के लिए यूज़ कर सकते है तो दोस्तो ओर आल गाड़े अंदर से कुछ इस तरह से नजर आती है तो दोस्तो यह था फोर्स जो फोर्स कंपनी की बस है और यह सक्रा सिटर है सक्रा सिटर कहिने के लिए है इसके अंदर कम संग 20-25 लोग बैठ सकते हैं काफ़ी बड़ी गाड़ी है उपर आप देख सकते हैं लागे जोगे रहा तो दोस्तो ओर आल गाड़ी के बारे में आप उनने डीटेल में जानकर दे दी है अब इसके बारे में जानते है कि इतना किलोमेटर चली है यह फस्ट ओनर यह सेकंड ओनर है क्या इसका ओफर है यह सब कुछ बाते जानते हैं तो दोस्तो यह जो फोर्स है यह फोर्स दो हजार बारा का है और यह फस्ट ओनर गाड़ी है यह फस्ट ओनर है दो हजार बारा का यह नौड़ल है रही जो किलोमेटर चली है 25,000 किलोमेटर यह गाड़ी चल चुकी है और आभ इसके ओफर की बात करे तो इसका ओफर जो है 5,5,000 रुप repeating offer है तो दोस्तो इसका जो ओफर है पाश लग पचास हज़र उपर है बस ये कहने के लिए ओफर है अगर आप यहाँ पर आते हैं इनसे बात करते हैं तो इसमें कम हो जाएगा तो दोस्तो आपको ये गाड़ी कैसी लगी और वीडियो आपको पसंद आया तो कमेंट करके जरूर बताना आज की वीडियो में बस इतना ही था मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाद